हे एवरीवन, मैं हूं प्रति और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, आज एक बार फिर से हम देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि THIRD PARTY और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, क्या फीलिंग्स हैं, क्या सिचुएशन है, ओके, दोनों क्या चाह रहे हैं आपस में, दोनों के बीच में क्या चल रहा है। ओके, तो आज जितना हो सके मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करेंगे गाइज, ठीक है। एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है, आप जब भी इसे देखेंगे इससे आपको कुछ मैसेजेस ज़रूर मिल जाएंगे। क्योंकि एक कलेक्टिव रीडिंग है, ये ज़रूरी नहीं है कि सारे मैसेजेस आपसे रेजोनेट करें, कुछ कर भी सकते हैं, कुछ नहीं भी कर सकते हैं। ये भी हो सकता है पूरी रीडिंग आपसे रेजोनेट ना करे, और ये भी पॉसिबिलिटी है कि पूरी रीडिंग आपसे रेजोनेट करे या फिर पार्शली रेजोनेट करे। Okay, alright, so my guide, my god, my angels, divinely guide करें और बताएं कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर और THIRD PARTY के बीच में क्या चल रहा है। Universe, spirit, please divinely guide करें और करेक्ट कार्ड्स निकालने में हमारे हेल्प करें। ऑलराइट, ओके, तो चलिए गाइस करते हैं अपनी रीडिंग को शुरू। Okay, so we have the thinking man, okay, we have victory, appreciation, okay, we have, uh, seventh chakra, archangel Uriel, okay, we have indecision, okay, we have journey, okay, mm-hmm, blossoming abundance, okay, and we have deceit. All right, okay, ठीक है जी। चलिए तो हमारे पास आ गए हैं सारे कार्ड्स, रीडिंग को करते हैं शुरू। All right, okay, so guys देखिए यहाँ पर आपके पार्टनर और THIRD PARTY के बीच में क्या चल रहा है। ओके, सो यहाँ पर गाइस दोनों में से कोई एक है जो बहुत ज़्यादा यहाँ पर सोच विचार करते हुए नज़र आ रहे हैं।
और ऐसा लगता है कि ये बहुत टाइम से जो किसी डिसीजन में थे, कुछ सोच रहे थे, कुछ करना चाहते थे, तो अब जो है इन्होंने उस इन डिसीजन से निकलकर कुछ तो यहाँ पर डिसाइड कर लिया है, ऐसा यहाँ पर फील मिलता है। THIRD PARTY को यहाँ पर कुछ विक्ट्री का फील आ रहा है, उनको ऐसा लग रहा है कि वो जीत गए हैं इस जंग में। <laughs> उनको ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर सब कुछ उनकी विक्ट्री हो चुकी है और अब जो है पूरा आ, सब कुछ इस रिलेशन में, इस सिचुएशन में सब कुछ उनके हाथ में है, यहाँ पर ऐसा फील मिलता है। कुछ लोगों के लिए जो THIRD PARTY है उनको बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि ये सब कुछ सिचुएशन जो है उनके कंट्रोल में आ चुकी है और जो है अब आ, उनको यहाँ पर विक्ट्री मिल गई है या मिलने वाली है, उनको ऐसा महसूस हो रहा है। अपेरेंटली यहाँ पर मुझे ये फीलिंग आपके पार्टनर की भी लगती है और ऐसा महसूस होता है इन कार्ड्स को देखकर कि यहाँ पर जो आपके पार्टनर हैं वो सोच रहे हैं कि वो जो इन डिसीजन में थे और जो उनको इस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए यहाँ पर जो विक्ट्री नहीं मिल पा रही थी, तो अब उन्होंने डिसीजन ले लिया है एंड बहुत जल्दी जो है इस सिचुएशन से वो बाहर निकल जाएंगे या कुछ लोगों के पार्टनर निकल भी चुके होंगे। तो यहाँ पर उनको एक विक्ट्री का एहसास मिल रहा है, उनको लग रहा है कि उनको जो है जीत यहाँ पर हासिल हो गई है या होने वाली है, ऐसा उनको महसूस हो रहा है। ऑलराइट, यहाँ पर गाइस कोई तो है, या तो THIRD PARTY है या तो आपके पार्टनर है, कोई है दोनों में से जो किसी को अप्रिशिएट कर रहा है बहुत ज़्यादा। और ये मुझे बहुत THIRD PARTY की एक फीलिंग लगती है कि उनको कहीं तो कुछ तो अवेयरनेस मिल रही है, उनको ऐसा लग रहा है कि आ, आ, आपके जो पार्टनर हैं वो जो हैं उनको आ, बहुत सोच विचार कर रहे हैं और ये भी पॉसिबिलिटी है कि उनको छोड़कर चले जाएं। ये कुछ लिमिटेड सेट ऑफ पीपल के लिए मैं बात कर रही हूँ गाइस, सबके लिए बात नहीं कर रही हूँ। तो कुछ लोगों के केस में यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी है कि THIRD PARTY को अवेयरनेस मिल रही है और इसलिए जो है आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा ये अप्रिशिएट कर रहे हैं, आपके पार्टनर के साथ में अच्छी तरह से पेश आ रहे हैं। और कुछ लोगों के केस में यहाँ पर यह भी पॉसिबिलिटी है कि ये जो आपके पार्टनर से थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट्स कर रहे थे, लड़ाई झगड़े कर रहे थे, तो अब ये वो नहीं कर रहे करेंगे, ऐसा ये सोच रहे हैं। इनको लग रहा है कि थोड़ा सा यहाँ पर स्लो डाउन होने की ज़रूरत है for limited set of people. यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा पैचअप करने के मोड में मुझे नज़र आ रहे हैं। इनमें से किसी ने किसी को डिसेप्शन दिया या दोनों ने दोनों को डिसेप्शन दिया है, तो यहाँ पर कोई एक इंसान है जो ये बहुत सोच रहा है कि उनको जो है अभी इस रिश्ते में। गाइस देखिए ये वाला फीलिंग हमारे पास दो तीन दिन पहले भी निकल कर आया था कि इन दोनों में से कोई एक है जिन्होंने अब ये सोच लिया है कि अब जो है आ, किसी को डिसेप्शन नहीं देना है, किसी के किसी को धोखाधड़ी नहीं करना है किसी के साथ, और जो है कुछ गलत नहीं करना है रिलेशन में, चाहे वो ये रिलेशन है या चाहे कोई और रिलेशन है, रिलेशन में आप कोई डिसीट नहीं करना है। देखिए हमारे पास यहाँ पर डिसीट का जो कार्ड है वो रिवर्स में है। तो यहाँ पर ये दिल ही दिल में सोच रहे हैं कि अब जो है डिसीट नहीं करना है रिलेशनशिप में, यहाँ पर ऐसा फील मिलता है। ओके सो गाइज आप में से बहुत कुछ लोगों के लिए ये स्पेसिफिक मैसेज है कि अगर ये THIRD PARTY इस रिलेशन को छोड़कर जाने वाली थी तो अभी इन्होंने यहाँ पर थोड़ा सा स्टेप बैक किया है और एक चांस खुद को दिया है और इस रिलेशन और इस सिचुएशन को भी ये एक चांस देने के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पर ऐसा फील मिलता है, इनको ऐसा लग रहा है कि एक चांस और देकर देखना चाहिए, हो सकता है कि आगे चीज़ें ठीक हो जाएं, आगे सब कुछ ठीक हो जाए। कुछ लोगों के पार्टनर आप में से यहाँ पर मुझे जो इन डिसीजन में थे उन्होंने एक डिसीजन ले लिया है, अपनी राह चुन ली है उन्होंने कि उनको क्या करना है। यहाँ पर ये भी पॉसिबिलिटी है गाइज आप में से बहुत लोगों के लिए कि आपके जो पार्टनर हैं वो किसी की सलाह ले रहे हैं या उनकी फैमिली में या उनके फ्रेंड सर्कल में यहाँ पर कोई तो है आ, जो कि जिनको कि वो बहुत वाइस समझते हैं और उनकी जो डिसीजन है उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और उनसे जो है वो सलाह ले रहे हैं और उनसे वो सारी सिचुएशन जो है अपनी वो सब कुछ डिस्कस कर रहे हैं और एक बार उनकी सलाह से वो इस रिलेशन से जो है आगे बढ़ना चाहते हैं। या फिर यहाँ पर ये भी पॉसिबिलिटी है कि ये खुद से ही जो है बहुत सोच विचार करके और अपने डिसीजंस को ले रहे हैं। लेकिन यहाँ पर गाइज मुझे कुछ सिक्सटी परसेंट लोग ऐसे लगते हैं जो अपने किसी ऐसे इंसान से सलाह ले रहे हैं जिनको कि वो बहुत मानते हैं और जिनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। Okay, for few of you guys यहाँ पर ऐसा कंक्रीट ऐसा फील मिलता है कि आपके जो पार्टनर हैं, THIRD PARTY हैं, इनका फाइनेंशियल कंडीशन कुछ ठीक नहीं चल रहा है और ऐसा लगता है कि रीसेंट पास्ट में कुछ या तो इनको कुछ फाइनेंशियल तकलीफ़ हुई है या फिर बहुत जल्दी यहाँ पर होने वाली है। ऐसा लगता है कि ये दोनों जो है एक मेजर फाइनेंशियल क्रंच से यहाँ पर गुजरने वाले हैं। ओके, चलिए कुछ और कार्ड्स निकाल लेते हैं टैरो से और जानने की कोशिश करते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं कि मेरे जो व्यूअर्स हैं और THIRD PARTY हैं उनके बीच में क्या चल रहा है, यूनिवर्स क्या सिचुएशन है, प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं यूनिवर्स कि क्या सिचुएशन चल रहा है मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और थर्डपार्टी के बीच में क्या सिचुएशन है यूनिवर्स, प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं। Spirit please help me get correct cards, ताकि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं करेक्ट इन्फॉर्मेशन ले सकूं और उनको जो मैं करेक्ट, uh, इंफॉर्मेशन बता सकूं। Okay, so we have two of wands here, we have three of cups in reverse, all right, we have seven of cups in reverse. Guys ये कार्ड हमारे पास कल भी आया था। देखिए अभी मैंने कहा आपसे फाइनेंशियल क्रंच कुछ है इनकी लाइफ में। We have five of pentacles and we have temperance, all right, in reverse, all right, and we have devil energy of the deck. So guys देखिए यहाँ पर, अ, बहुत कुछ जो है सिचुएशंस मुझे, अ, ठीक नहीं लग रही हैं आपके पार्टनर और थर्डपार्टी के बीच में। यहाँ पर, अ, अ, जैसे कि मैंने आपको कहा कि यहाँ पर वो इन डिसीजन में थे तो उन्होंने अपना एक डिसीजन ले लिया है। Here with this two of wands we can clearly see, यहाँ पर देखिए गाइस टू ऑफ वॉन्ड्स है, यहाँ पर वन वॉन्ड इधर है, सेकेंड वॉन्ड इधर है। इन्होंने एक ही वॉन्ड यहाँ पर पकड़ के रखा हुआ है और यहाँ पर, अ, ऐसा लगता है कि इनके पास दो ऑप्शन है, लेकिन इनको पता है कि कौन सा ऑप्शन इनके लिए सूटेबल है। तो फ़िलहाल जो ये हैं इन्होंने डिसाइड कर लिया है और ये अपने ऑप्शन की तरफ जो है वो बढ़ जाएंगे, जो इनको बेस्ट सूटेबल ऑप्शन इनके लिए लग रहा है इस रिलेशन में या इस सिचुएशन में, जिस भी सिचुएशन में ये फ़िलहाल हैं। इनके फैमिली में गाइज रिसेंटली हो सकता है कुछ, कुछ इनके फैमिली में, अ, या फ्रेंड्स में कुछ गैदरिंग्स हो या कुछ फंक्शन हो जो कि कैंसिल हो गए हो कुछ लोगों के केस में। आप में से आप में से करीब सेवेंटी परसेंट लोगों के केस में मुझे यहाँ पर यह भी नज़र आता है कि इनकी अगर, अम, इंगेजमेंट हो गई थी तो वो इंगेजमेंट इनकी कैंसिलेशन के कगार पर आ चुकी है। अगर इनका किसी, किसी और से रिलेशन था तो वो रिलेशन अभी जो है एंड के कगार पे आ चुका है। और अगर इनके घर में कोई, अ, सेलिब्रेशन होने वाला था तो वो सेलिब्रेशन जो है अभी कैंसिल होने के कगार पर है या होने वाला है, ऑलरेडी हो चुका है। किसी इश्यूज़ को लेकर ये बहुत ज़्यादा परेशान थे थर्डपार्टी और आपके पार्टनर, लेकिन अब आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि थर्डपार्टी के बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने इग्नोर किया है और अब जो है वो इग्नोरेंस के मोड से बाहर आकर थर्डपार्टी के साथ वन टू वन टॉक करना चाहते हैं और सारी चीज़ों को फिक्स करना चाहते हैं। और, अ, ब-, बहुत, बहुत सारे यहाँ पर जो लेयर्स हैं, जो क्लाउड्स हैं, जो बादल हैं बातों के, जहाँ पर कि आपके पर्सन को क्लैरिटी नहीं है, वो क्लैरिटी उनके साथ में लेना चाहते हैं। कुछ यहाँ पर बहुत, अ, अ, एक कॉन्क्रीट डिसीजन लेने की वो कोशिश कर रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि it's high time to take decision, यहाँ पर ऐसा फील मिलता है। कुछ लोगों के लिए गाइज आपके जो पार्टनर हैं यहाँ पर एक, अ, karmic रिलेशन में हैं और ये रिलेशन का जो, साइकिल है वो कुछ लोगों के लिए यहाँ पर एंड होने वाला है, लेकिन कुछ लोगों के लिए ये साइकिल अभी एंड नहीं होने वाला है और चीज़ें यहाँ पर जो हैं अभी बहुत कुछ होना बाकी है। ओके, फाइनेंशियली यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम है दोनों के आ, साथ में ही। ये दोनों ही जो है फाइनेंशियल क्रंच से गुजर रहे हैं, पैसों की बहुत कमी हो रही है यहाँ पर और कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं बढ़ रहे हैं। यहाँ पर गाइज कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा भी फील मिलता है कि ये जो THIRD PARTY है यहाँ पर आपके पार्टनर के साथ में, ये किसी की भी फीलिंग हो सकती है गाइज, आपके पार्टनर की भी या फिर THIRD PARTY की, कि यहाँ पर कोई एक तो है जो किसी दूसरे के साथ में पैसों के लिए आया हुआ है और उनको लगता है कि आपके पार्टनर के साथ रहने के रहेंगे तो उनको शायद जो भी सुख सुविधाएँ हैं सब कुछ आराम से मिल जाएंगी और इस तरह की फीलिंग्स जो हैं यहाँ पर पिकअप हो रही हैं। काफ़ी बैलेंस बनाने की कोशिश की जा रही है लेकिन यहाँ पर कोई बैलेंस नहीं बन पा रहा है। पूरी इम्बैलेंस की यहाँ पर जो है फीलिंग मिलती है। बहुत कोशिशें की जा रही हैं लेकिन यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो वर्कआउट नहीं कर रही हैं, ऐसा यहाँ पर क्लियर जो है वो फील मिलता है। ओके, चलिए गाइज थोड़ा जेन से भी ये देखने की कोशिश करते हैं और जानेंगे कि आपके पार्टनर और THIRD PARTY के बीच में क्या चल रहा है और क्या इन्फॉर्मेशन है जो हमको मिल सकती है आपके पार्टनर और THIRD PARTY के बीच में। So universe please divinely guide करें और बताएं कि मेरे व्यूअर्स और THIRD PARTY के बीच में और क्या ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो मेरे व्यूअर्स को जाननी चाहिए। Okay, so please divinely guide करें यूनिवर्स और बताएं कि मेरे व्यूअर्स और THIRD PARTY के बीच में, सॉरी मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और THIRD PARTY के बीच में ऐसे क्या बातें हैं या ऐसी क्या सिचुएशन है, ऐसी क्या इन्फॉर्मेशन है जो मेरे व्यूअर्स के लिए ज़रूरी है जानना। प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं। All right, okay. So guys, first card we have is consciousness. Guys देखिए हमारे पास डिवाइन टाइमिंग का कार्ड आज फिर से निकल कर आ गया है। ये पिछले दो तीन रीडिंग से आ रहा है। हमारे पास स्ट्रेंथ का कार्ड भी फिर से निकल कर आया है गाइज। देखिए सेल्फ अवेयरनेस का कार्ड भी हमारे पास फिर से निकल कर आया है guys. And we have a guidance. देखिए यहाँ पर मैंने आपको कहा था कि आ, आपके जो पार्टनर हैं ऐसा लगता है मुझे किसी से तो guidance ले रहे हैं और यहाँ पर हमारे पास डबल कंफर्मेशन आया है guidance का। सो गाइज यहाँ पर हो सकता है आपके जो पार्टनर हैं वो किसी के साथ में guidance ले रहे हैं। And bottom of the deck हमारे पास जो कार्ड निकल कर आया है वो है द बर्डन।
तो यहाँ पर गाइज मोर और लेस बहुत कुछ ये फीलिंग मिलती है कि आ, आपके जो पार्टनर हैं और THIRD PARTY हैं, इन दोनों के बीच में ये जो रिलेशन है ये आ, बहुत कुछ एक बर्डन की फीलिंग देता है। यहाँ पर ऐसा महसूस होता है ये जो है दोनों एक दूसरे के साथ में खुश नहीं है। ये जो रिश्ता है सिर्फ और सिर्फ एक जो है बर्डन बनकर रह गया है, ऐसा यहाँ पर फील मिलता है। ओके सो गाइज यहाँ पर एक डिवाइन टाइमिंग जो है एक मेजर रोल प्ले कर रहा है। आपके जो पार्टनर हैं वो बहुत स्ट्रेंथ इकट्ठे करते हुए यहाँ पर मुझे दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है कि कहीं तो उनके दिल में ऐसा फील है उनको कि वो जो है एक अंधेरे में है, डार्कनेस में है और उनको एक सेल्फ अवेयरनेस मिल रही है जिसकी वजह से वो अपने अंदर बहुत स्ट्रेंथ इकट्ठा कर रहे हैं और जो है वो इस सिचुएशन से बाहर आ सकते हैं या आने वाले हैं, guidance ले रहे हैं। यहाँ पर देखिए बहुत कॉन्शियस हो रहे हैं, उनको बहुत सारी चीज़ों की अवेयरनेस मिल रही है, कॉन्शियसनेस में आ रहे हैं वो और कॉन्शियसली बहुत कुछ यहाँ पर डिसीजन जो है वो लेने वाले हैं। यहाँ पर भी गाइज हमारे पास थिंकिंग मैन का कार्ड था और नीचे उसके जस्ट हमारे पास यहाँ पर इनडिसीजन का कार्ड था, राइट। तो किसी से यहाँ पर guidance लेते हुए तो ये मुझे नज़र आते हैं गाइज, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। और कार्ड्स बहुत कुछ ऐसी फीलिंग्स देते हैं कि यहाँ पर जो है आपके पार्टनर जो है आ, एक डिवाइन टाइमिंग पर गाइज यहाँ से निकल जाएँगे, ऐसा बहुत फील मिलता है। ऑलराइट, स्टिल गाइज मैं एक बार यहाँ पर एक फाइनल क्लैरिटी लेना चाहती हूँ और देखते हैं कि और क्या हमारे पास आ, आ, है आपके पार्टनर और THIRD PARTY के बीच में क्या चल रहा है। एक बार हम फाइनली और देखेंगे और जानने की कोशिश करते हैं। एक बार हम विजडम चक्रा से देख लेते हैं कि क्या इन दोनों के बीच में चल रहा है और और क्या ऐसा है जो हमें यहाँ पर जानना चाहिए और हमारे लिए जो है जानना ज़रूरी है। ओके, वैसे गाइज आपके पार्टनर को यहाँ पर सेल्फ अवेयरनेस आती हुई बहुत ज़्यादा दिख रही है मुझे और ऐसे लगता है कि ये जो है आपके जो पार्टनर हैं ये आ, बहुत चीज़ों को यहाँ पर कंपेयर करते हुए मुझे नज़र आते हैं और ऐसा भी लगता है विद दिस अवेयरनेस कार्ड कि ये अपनी लाइफ में अपने किसी लवर को बहुत मिस कर रहे हैं या अपने किसी ऐसे रिलेशन को बहुत मिस कर रहे हैं जिनसे कि इनको बहुत लगाव है, बहुत स्पेशल बॉन्ड महसूस करते हैं, यहाँ पर ऐसा फील मिलता है।
विद दिस करेज यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि अपने आप को बहुत अकेला महसूस कर रहे हैं। इनको एक अकेलेपन, एक खालीपन की फीलिंग जो है यहाँ पर महसूस हो रही है और इनको ऐसा लग रहा है कि काश इनका वो जो पर्सन है जिनके बारे में ये सोच रहे हैं या वो जो रिलेशन है जिसके बारे में ये सोच रहे हैं, वो रिलेशन इनको यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुझे मिस होता हुआ नज़र आता है। विद दिस कॉन्शियसनेस यहाँ पर मुझे ऐसा भी फीलिंग मिल रहा है कि यहाँ पर आ, कोई तो है जो इनको कंट्रोल कर रहा है या फिर ये खुद ही अपने आप को इतना कंट्रोल कर रहे हैं कि सिचुएशन में से ये बाहर कैसे निकलें और सिचुएशन ज़्यादा वर्स ना हो, ज़्यादा बिगड़े ना और बिना ज़्यादा कुछ मेंटल ट्रबल के ये इस सिचुएशन से बाहर निकल आएँ, ऐसा इनको इस वक्त जो है यहाँ पर फील मिलता है। यहाँ पर गाइज बहुत कंपैरिजन करते हुए भी दिखाई देते हैं। विद दिस बर्डन कार्ड मुझे यहाँ पर ऐसा भी फील मिलता है कि ये बहुत कंपेयर भी कर रहे हैं अपने सिचुएशन को और अपने इस रिलेशन को और आपसे शायद इनका जो रिलेशन है तो एक से दूसरे इंसान में ये बहुत कंपेयर भी करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि कंपैरिजन मोड में चले गए हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि काश ऐसा होता तो ऐसा हो जाता, ऐसा होता तो वैसा हो जाता। और दो इंसानों में भी बहुत कंपेयर कर रहे हैं कि ये इंसान ऐसा है, वो इंसान वैसा था। इस तरह से भी इनके दिमाग में बहुत सारे कंपैरिजन्स जो हैं वो चल रहे हैं। ओके, यहाँ पर गाइज एक गिल्ट की और एक पॉलिटिक्स की भी मुझे फील मिलती है। ऐसा महसूस होता है कि दिखाते कुछ और हैं लेकिन करते कुछ और, और हैं। और THIRD PARTY जो है इनको जो है एक, अ, उनका जो एक रियल फेस है वो इनके सामने जो है आ चुका है और इसीलिए इनको एक सेल्फ अवेयरनेस मिल रही है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा कंपैरिजन मोड में जो है आ चुके हैं। तो चलिए गाइज एक बार फाइनली देख लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि और हमारे लिए यहाँ पर क्या मैसेजेस हैं और हमें जो है एंजल्स और स्पिरिट और क्या मैसेजेस देना चाहते हैं। ओके, सो यहाँ पर gratitude, trickery, okay, perception and destiny. Alright, so guys देखिए यहाँ पर अम, आ, आपके जो पर्सन हैं इनके हार्ट चक्रा में बहुत प्रॉब्लम है, यहाँ पर ऐसा क्लियरली फील हो रहा है। हार्ट चक्रा में प्रॉब्लम है यहाँ पर, अम, ठीक है। सो मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर यही लगता है, अपने इमोशंस और अपने थॉट्स को जो है ये यहाँ पर बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं और यहाँ पर जो है थोड़ा इम्बैलेंस की जो है फीलिंग वो मिलती है अपने थॉट्स में और अपने इमोशंस में। यहाँ पर इनको अपने थॉट्स और इमोशंस को बैलेंस करने की बहुत ज़रूरत है गाइस, क्योंकि इनके रिलेशन तो आपस में बैलेंस्ड नहीं है, पर ये खुद भी अंदर से जो है वो बैलेंस में नहीं है। यहाँ पर ऐसा क्लियर फील मिलता है। ग्रेटिट्यूड की कमी है, ये दोनों आपस में जो भी एक दूसरे के साथ में करते हैं उसके लिए कभी एक दूसरे को थैंक्स नहीं कहते। एक दूसरे ने इन्होंने जो भी आपस में एक दूसरे के साथ अच्छे मोमेंट्स बिताए हैं वो मोमेंट्स को ये लोग कभी याद नहीं करते। एक दूसरे के साथ ये बहुत ज़्यादा ट्रिकरी हो जाते हैं। जो चीज़ें सिंपल तरीके से हो सकती हैं उनको कॉम्प्लेक्स तरीके से ये आ, उस सिचुएशन में बिहेव करते हैं, उस सिचुएशन को कॉम्प्लेक्स बना देते हैं। बहुत ज़्यादा परसीव करते हैं एक दूसरे के बारे में, जो चीज़ें जैसी नहीं हैं उनको उस तरह से परसेप्शन वैसा बना लेते हैं और आपस में एक दूसरे से ये बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में जो है वो पड़ जाते हैं। इनको गाइज डेस्टिनी में कुछ और लिखा है पर किसी और के साथ ये आ गए हैं, इनको अब ऐसा फील होता है। तो इनको यहाँ पर ऐसा कंप्लीट फील मिल रहा है कि किस्मत में आ, शायद कुछ और था, लेकिन यहाँ पर हमारी जो डेस्टिनी है उसको हमने खुद ये क्रिएट किया है और हम खुद इस सिचुएशन में यहाँ पर आकर फंस गए हैं। इस तरह का इनको यहाँ पर फील मिलता है। यहाँ पर इनको ऐसा लगता है कि इनको आ, कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, अब इनको क्या करना चाहिए, इस रिलेशन की रिकवरी कैसे हो। अगर इस रिलेशन की रिकवरी नहीं हो रही है तो एटलीस्ट इस रिलेशन से बाहर निकलने की क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, इस सिचुएशन से रिकवरी कैसे हो, ये सारी चीज़ों के उधड़-भून में ये दोनों लगे हुए हैं। और इस रिलेशन में गाइस बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें जो हैं ठीक नहीं दिखाई देती हैं, क्योंकि ये रिलेशन में होकर भी रिलेशन में नहीं है दोनों। यहाँ पर देखिए कोई कप्स की फीलिंग नहीं है, कोई वाटर की हमारे पास यहाँ पर फीलिंग्स निकल कर नहीं आई हैं, कोई वाटर की एनर्जी यहाँ पर निकल कर नहीं आई है गाइज। सो इस रिलेशन में गाइज कुछ है तो यहाँ पर सिर्फ स्ट्रैटेजी है, यहाँ पर बहुत सारा सोच विचार है, यहाँ पर बर्डन है, karma है, एडिक्शंस हैं। यहाँ पर आ, आप या सॉरी आपके पार्टनर या थर्डपार्टी किसी एडिक्शन में भी हो सकते हैं, जैसे कि ड्रिंक्स करते हो, स्मोक करते हो, कोई सेक्स एडिक्शन हो किसी तरह का, या फिर कोई ड्रग एडिक्शन हो, तो ये एडिक्शन किसी भी तरह का हो सकता है। ये karma का साइकिल है गाइस। सो यहाँ पर बहुत सारे फाइनेंशियल क्रंचेस हैं, बैलेंस में नहीं है लाइफ। सो गाइज़ uh, यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। और अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye and take good care of yourself.